तो नमस्कार, जय हिंद, जय भारत दोस्तों, और मैं फिर स्वागत करूंगा आपका अपने चैनल गार्डन मेरे घर का ब्लॉग विद सुनील। तो दोस्तों देखिए, फ़िलहाल धीरे धीरे फूलों का सीज़न आ गया है और मौसम में काफ़ी चेंजेस आ गए हैं। गर्मी से अब धीरे धीरे मौसम सर्दी की तरफ जाने लग रहा है और बारिश भी अभी कम हो गई है। तो आज का टॉपिक हमारा है guldaudi plant के ऊपर। guldaudi की अगर आप कटिंग लगाने से लेकर फूल आने तक पूरी जानकारी चाहते हैं तो ये वीडियो को आप बिना स्किप करे देखिए, आपको हर चीज़ की इसमें जानकारी मिल जाएगी। और फिर आप guldaudi में अच्छे ढेरों फूल, बड़े बड़े फूल या गुच्छों वाले फूल जैसे भी लेना चाहते हैं वो फूल आपको प्लांट इस वीडियो में पूरी मिल जाएगी। इसमें हम आपको बताएंगे कि आपने कब कब क्या क्या काम करने हैं, साथ में हम बताएंगे कि आपने अपने प्लांट को खाद कौन सी देनी है, कब कब देना है, pinching कब करेंगे, प्रूनिंग कब करेंगे। तो सारी जानकारी आपको इसी एक वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो हो सकता है लंबी हो जाए तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा, क्योंकि अगर जानकारी पूरी देनी है तो वीडियो तो लंबी बनेगी ही। तो चलिए करते हैं दोस्तों वीडियो शुरू। तो दोस्तों हम guldaudi को, हम सब जानते हैं कि guldaudi को हम चार प्रकार से लगा सकते हैं। लगाने का मतलब ये कि इसको हम सीडलिंग कर सकते हैं या इसकी इस टाइप से कटिंग लगा सकते हैं। कटिंग आप इस टाइप से पॉट में लगा सकते हैं या इस टाइप के पॉली बैग वगैरह में लगा सकते हैं या रेत में लगा सकते हैं, जैसा भी आपको सूटेबल है, जैसे भी आप लगाना चाहते हैं आप लगा सकते हैं। तो कटिंग लगाने के बाद जो हमारा नेक्स्ट प्रोसेस होता है वो हम कटिंग को अलग गमलों में शिफ्ट करते हैं जब कटिंग ठीक ठाक साइज की आपकी हो जाती है। और यहाँ पर आप देखेंगे चार कटिंग है और चारों अलग अलग वैरायटी की है। तो याद रखिए कि जब भी कटिंग लगाएं तो बड़े गमलों में लगाएं और ख़ासकर कटिंग का जो स्पेस हो मैंने कम रखा हुआ है, मगर आपने ज़्यादा रखना है कटिंग का स्पेस। कम से कम 18 टू 30 इंच मानते हैं हम, मगर 30 इंच से तो नहीं हो पाएगा, इतना बड़ा गमला हमें मिल नहीं पाता। तो आपने जो भी कटिंग लगानी है उसमें कोशिश करिए आपस में स्पेस अच्छा होने और साथ में क्या है, स्पेस ज़्यादा होगा तो आपकी कटिंग जो धीरे धीरे बढ़ेगी और उसमें प्लांट का ग्रोथ होगा, प्लांट फैलेंगे, भूसी बनेंगे, तो वो स्पेस ज़रूरी चाहिए, तो स्पेस होना चाहिए। और जब आपकी कटिंग इस टाइप में आ जाए तो हम करते हैं प्लांट की pinching. तो pinching और प्रूनिंग, काफ़ी लोग pinching और प्रूनिंग का अंतर नहीं समझ पाते हैं। देखिए pinching जब भी करेंगे तो इस टाइप से जब आपके प्लांट आप इसे हाथ से नाप सकते हैं, 0.75 फीट से 1 फीट के आसपास जब प्लांट आते हैं तो आपको इतना सा ही इतना सा ही तोड़ना है और यह होती है पिंचिंग। चाहे आप इसे तोड़ सकते हैं या फिर इस टाइप से कोई तेज़ धार वाला ब्लेड ले लीजिए और आप प्लांट की पिंचिंग कर देनी है। और इसकी भी कर देते हैं। तो इससे क्या रहेगा, आपका प्लांट जो रहेगा वो जब इसके ये नोट पॉइंट से नई प्लांटें निकलेगी तो प्लांट बढ़ेगा, आपका बूसी हो जाएगा। खाद वगैरह की प्रोसेस दी हुई है। गमले बाहर थे, अब मौसम चेंज होने लगा तो आप देख रहे हैं गमले तेज़ी से सूखने शुरू हो चुके हैं। और इस टाइम में एक काम और करिए, आपको वो काम अभी बताता हूँ। साथ साथ मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप प्लांट की प्रूनिंग करते हैं, अगर आपको कटिंग लेना है तो हम प्रूनिंग करेंगे, वो होगा यहाँ से। ये हाइब्रिड के हैं तो इनकी कटिंग जो होती है वो अगस्त में लगाई जाती है और सितंबर में रिपोर्ट किया जाता है। तो मैं फ़िलहाल अभी इसकी कटिंग नहीं कर रहा हूँ, इसकी प्रूनिंग नहीं कर रहा हूँ। तो मैंने केवल पिंचिंग करी है, वो भी टॉप पिंचिंग करी है। इसके बाद आपका अगला काम बनता है कि इस टाइप के सपोर्ट ले लीजिए और अपने प्लांट में डाल दीजिए। और प्लांट को, क्योंकि आप देख रहे हैं प्लांट जैसे जैसे बढ़ रहा है वो दाएं बाएं सरक रहा है, तो हमें उसको अभी सीधा रखना है और कोशिश करना है कि उसको हम सामने लटकने ना दे इधर उधर, और प्लांट को सीधा हमने ले जाना है ऊपर। तो इस तरीके से एक हार्ड लकड़ी का आप सपोर्ट दे दीजिए और प्लांट को सपोर्ट देने के बाद ये काम कर लीजिए। उसके बाद जो रहता है खाद का प्रोसेस, खाद की प्रोसेस आप ये हमारे ये खाद दे सकते हैं, आप वर्मी कंपोस्ट दे सकते हैं, चाहे तो आप ये है सरसों की खल्ली, आप सरसों की खल्ली को आप इस तरीके से ड्राई फॉर्म में दे सकते हैं, या आप ये डीएपी है, डीएपी दे सकते हैं। कितना देंगे वो अभी बताता हूँ। आप यूरिया दे सकते हैं, क्योंकि हमारा जो guldaudi है ज़्यादा से ज़्यादा नाइट्रोजन बेस खाद पे चलता है, तो आप यूरिया भी दे सकते हैं। और या आप इस तरीके से एसएसपी भी दे सकते हैं, सुपर फास्फेट कहा जाता है इसको, ये भी दे सकते हैं। और सरसों की खल्ली देते हैं तो इस टाइप से उसका लिक्विड बना लीजिए। ये 2.5 लीटर पानी है और 2.5 लीटर पानी में हमने जो डाला है इसमें 150 ग्राम सरसों की खल्ली डाली है और 2 दिन भिगाने के बाद इसका लिक्विड ऐसा बना है। और साथ में हमने जो दिया है इसमें 2 चम्मच हमने जो दिया है वो इसमें DAP है। तो ये इसका एक घोल बना लिया है हमने। ये खाद आपने कितनी कितनी देनी है, कब कब देनी है वो बताऊंगा, जिससे आपके पौधों की ग्रोथ एकदम तेज़ी से आएगी और जो फूल रहेंगे वो आ जाएंगे। क्योंकि guldaudi को जो टेम्परेचर जब 25 डिग्री से नीचे का हो जाता है दिन का टेम्परेचर, तो कलियां बनने लगती है और हमारी guldaudi में अब कलियां बनना शुरू हो चुका है। तो इस टाइम आपको क्या काम करना है, जब आपके प्लांट की ग्रोथ रहती है और दूसरा मौसम चेंज हो रहा है, तो आपने क्या करना है, इसकी गुड़ाई करनी है अच्छी तरह से। गुड़ाई करिए और हम करते रहते हैं, इसलिए आप देखेंगे मट्टी ढीली है, क्योंकि मौसम जब चेंज होते हैं तो guldaudi क्या गमलों की मिट्टी हमारी या ज़मीन की मिट्टी है वो हार्ड हो जाती है। तो इस तरीके से आपने गुड़ाई कर देनी है। और जो इसके सूखे पत्ते वगैरह अगर कुछ हो गए हैं, क्योंकि बारिश लगातार होती है तो हम अपने प्लांटों को शेडी एरिया में रखते हैं और कोशिश करते हैं कि बंचअप में रखने का। तो बंचअप में जब प्लांट रहते हैं तो उसके कुछ पत्ते सड़ जाते हैं ह्यूमिडिटी की वजह से, गर्मी की वजह से। तो इस तरीके से आप कर लीजिए। अभी आपको अपने प्लांट को यहाँ पर आके हमने तेज़ी से बढ़ाना है, तो आपने वो खाद देनी है, कितना देना है वो बता देता हूँ मैं। आप इस तरीके से अपने प्लांट को एक डब्बा बना लीजिए ताकि आप निश्चित जो खाद देंगे वो लिमिटेड दे सके। और खाद को डालने से पहले आप अच्छी तरह से घोल लीजिए। और जब इसकी खुशबू सूंघेंगे तो आपको ऐसा लगेगा जैसे दही वगैरह सड़ रखा हो, उस टाइप का बदबू आता है। तो इसे आपने देना है अपने प्लांट को। इस तरीके से आप अपने प्लांट को दे दीजिए, एक गिलास दीजिए, क्योंकि मैंने थोड़ा ज़्यादा डाला है क्योंकि अभी गमले गीले हैं, आपको दिखाने के लिए डाला है। जब भी आप दें गमले के हिसाब से दें और कोशिश करें कि आपका जो पानी हो, जो भी आप खाद दे रहे हैं वो गमलों के अंदर ही डिजोल्व होना चाहिए, इस तरीके से ना निकले, बहे ना, क्योंकि आपका खाद अगर बहेगा तो पौधों को वो मिल नहीं पाएगा ढंग से। एक काम आप ये कर सकते हैं। दूसरा काम अगर आप करना चाहते हैं तो सरसों की खल्ली को आप ड्राई फॉर्म में दे सकते हैं और ऐसे करके आप सरसों की खल्ली दें और बिल्कुल चूरा करके दें, जितना ज़्यादा हो सकता है चूरा करके दीजिए और ज़्यादा ना दे। पर याद रखिए कि सरसों की खल्ली देंगे तो इसमें जो आएगी वो फंगस की प्रॉब्लम आएगी। तो आपने जब भी इस तरीके से सरसों की खल्ली दे देते हैं तो गमलों को आपने रखना है इसको सीधा धूप में, और साथ में जो हम देंगे वो SSP के हम चार से 5 दाने ये डाल देते हैं। और अगर वो है तो थोड़ा सा हम यहाँ पे DAP के भी 4 से 5 दाने डाल देते हैं। और ये करने के बाद आपने गमलों को हमेशा धूप में रखना है, नहीं तो आपका प्लांट प्रॉब्लम करेगा। और वर्मी कंपोस्ट वगैरह यूज़ करते हैं तो गमले गुड़ाई होनी चाहिए आपके, और गमले गुड़ाई गिरे हुए हैं तो आप इसको इस तरीके से दे दीजिए और लास्ट में गमलों को इस तरीके से आप हिला दीजिए ताकि आपका खाद अच्छी तरह से बैठ जाएगा। और ये जो हमने लिक्विड खाद जो दी है वो आपने अगर आपको तेज़ी से पौधों की ग्रोथ चाहिए तो 10 दिन में एक बार दीजिए, और अगर आप नॉर्मल घर में लगा रहे हैं और नॉर्मल इसको चला रहे हैं तो आप 15 दिन में एक बार ये लिक्विड खाद का इस्तेमाल कर सकते हैं। क्योंकि अगर आप देखेंगे, ये देखिए गमले कितने ड्राई हो जाते हैं मौसम के चेंजेस के साथ में। आप नीचे देख लीजिए और ये देख लीजिए पूरे गमले ड्राई हो चुके हैं। तो ये काम कर लीजिए, उसके बाद जो आपकी पौधों की ग्रोथ आएगी वो इस टाइप से आ जाएगी। और ये देखिए अभी प्रोसेस पिंचिंग वगैरह कर दी है, तो अभी ये कलियाँ आने लगी है प्लांटों में, तो क्योंकि जैसे ही आपका मौसम चेंज होगा वैसे ही guldaudi में कलियाँ आने लगेगी। और इस टाइप के खाद को देंगे जब तक हमारी कलियाँ नहीं बनती। कलियाँ बनने के जब कलियाँ बन जाती है आपकी, उसके बाद आपका काम बनता है। इसकी रूट फिलिंग ज़रूर करें, और रूट फिलिंग के लिए जब भी इस्तेमाल करें गोबर की खाद का या फिर आपने वर्मी कंपोस्ट का इस्तेमाल करना है। उसके लिए भी आपने इसको थोड़ा सा इसकी जड़ों को गुड़ाई करनी है, और जिस तरीके से मैंने इसमें आपको डाल के बताया कि किस तरीके से आप खाद देंगे वो खाद देंगे। और साथ में ये खाद स्लो रिलीज में रहेगा, आपके पौधों में कलियां आ रही होगी, उनको आने की जरूरत पड़ेगी। जैसे जैसे आपकी कलियों का ग्रोथ बढ़ेगा, कलियां ज़्यादा हो जाएंगी, तो आपने हर 15 दिन में एक बार ज़रूर अपने गमले को 2 मुट्ठी आप गोबर की खाद या कंपोस्ट दे सकते हैं। साथ में आप लिक्विड खाद भी ज़रूर दीजिए हर 15 दिन में। और जब पौधे में फूल खिलने लगेंगे आपके, तो आपने काम करना है कि अपने पौधों को लिक्विड खाद रोक देना है। क्योंकि लिक्विड खाद से क्या होता है कि आपके पौधों को वो तुरंत एक्शन करता है। जबकि हम इस टाइप के खाद देते हैं वो थोड़ा लेट रिएक्शन देता है, इनका लेट ये कंपोस्टिंग करते हैं। ये स्लो रिलीज वाले खाद है, जबकि लिक्विड खाद जो हम सरसों की खली वगैरह देते हैं वो फास्ट क्विक एक्शन वाले खाद है, जो तुरंत आपके गमलों को प्लांटों को लगता है, जिससे ग्रोथ बढ़ती है। तो जब फूलों का टाइम आएगा तो अगर आप उस टाइम पे भी सरसों की खली डालेंगे तो आपका फूल जो है वो जल्दी खिलेंगे और जल्दी ही ख़त्म हो जाएंगे। तो आपने जब इसमें कलियाँ बन जाएंगी उसके बाद आपने लिक्विड खाद को बंद कर देना है और उस टाइम देना है सरसों की खली। अगर आप चाहे तो बनाना पील्स वगैरह दे सकते हैं। बनाना पील्स भी एक स्लो रिलीज खाद है। और इसके बाद जो खाद आप प्रोसेस में रखेंगे कि आपके गमले सूखे ना, याद रखिए आपके गमले ना ज़्यादा सूखे हों ना ज़्यादा गीले हों। गमले की मिट्टी हमेशा नमी बनी हुई होनी चाहिए और गमले को हमेशा guldaudi के जो प्लांट है उसको आप डायरेक्ट सनलाइट में रखिए, क्योंकि इसे 6 से 8 घंटे की धूप की ज़रूरत पड़ती है और रात में ठंडा हो जाता है, तो इस वजह से आपकी guldaudi में फ्लावरिंग अच्छी हो जाएगी। अगर इसके सिवा भी इसमें कुछ कीड़े वगैरह की प्रॉब्लम आएगी, साथ में कुछ आपके बग्स वगैरह की प्रॉब्लम आएगी या इसमें पेस्ट का अटैक होगा, तो अटैक जिस टाइप के पेस्ट्स होंगे उनको ट्रीटमेंट उसी तरीके से करिए, क्योंकि जब पेस्ट्स लगेंगे या बग्स का अटैक होगा या कुछ सड़न या कुछ फंगल इन्फेक्शन आएगी, उनका इलाज उसी तरीके से होगा। वो देख के किया जाएगा कि किस टाइप की बग्स है, उसको किस टाइप का ट्रीटमेंट चाहिए। अगर इतना करेंगे तो आपका guldaudi आपको एक अच्छा फ्लावर करेगा। कई लोग बिजनेस पर्पज़ में भी guldaudi लगाते हैं, कई लोग शौक के लिए लगाते हैं। मैं जो लगाता हूँ वो शौकिया है मेरा, क्योंकि मैं अपने घर के गार्डन में एक अच्छा सा फ्लावर चाहता हूँ, अच्छे फूल चाहता हूँ, तो मैं शौकिया तौर पे करता हूँ। कई लोग बिजनेस पर्पज़ में करते हैं, तो बिजनेस पर्पज़ में जो करते हैं उनको मैं कहूँगा कि वो देसी ब्रीड पे ज़्यादा फोकस रहे। ये हमारी देसी वैरायटियाँ हैं, ये जो लगी हुई है ये सारी देसी वैरायटियाँ हैं। इसमें फ्लावर आपको हज़ार हज़ार, अगर आपकी केयर अच्छी है, कंपोस्टिंग अच्छी है, तो आप एक प्लांट से भी एक एक हज़ार दो फ्लावर ले सकते हैं। अगर आप इस टाइप के हाइब्रिड में बात करेंगे तो इसमें ज़्यादा फूल नहीं आएंगे, आपको जो भी फूल मिलेंगे वो 10 से 12 रहेंगे, मगर फूलों का साइज बड़ा होगा। अगर आप देखेंगे तो अभी मैंने हाथ में अपनी कटिंग लगाई है, ये सारे हाइब्रिड की कटिंग है और आप देख सकते हैं कितने अच्छी ग्रोथ में ये सब आ गया है। तो अभी 5 दिन हुआ है इन कटिंगों को लगाया हुआ। ये जो फ्लावर करेंगे ये रहेगा आपका दिसंबर से इनकी फ्लावरिंग शुरू होगी। और इसमें जो वैरायटी है वो पॉम्पॉम है, स्पाइडर फार्मा है और साथ में आपका डेजी की इसमें वैरायटियाँ हैं। और ये जो वैरायटियाँ है ये भी डेजी की वैरायटियाँ है, मगर ये डेजी में देसी वैरायटी है और इसमें फ्लावर ज़्यादा आएंगे। इसमें जैसे ये बटन की आपकी बटन का है, ये कैस्केट का है, इस तरीके से अगर हिंदी में बात करेंगे तो ये है जया और शरद माला, शरद कांति के प्लांट है ये। और इसमें फ्लावरिंग ज़्यादा होती है, फूल का साइज थोड़ा छोटा रहता है, मगर फूल आएंगे तो ढेरों आएंगे। जितना ज़्यादा आप प्लांट के जितने प्लांट होंगे हर प्लांट आपको फूल करेगा। कई लोगों की कमेंट होती है कि पुराने guldaudi में फूल आते नहीं, तो देखिए पुराने guldaudi, ये पुराना guldaudi का ही पेड़ है और पुराने guldaudi की ग्रोथ देख लीजिए आप, ज़बरदस्त रहती है, फूल भी ज़बरदस्त आते हैं। तो आप ये न चिंता करें कि आपकी guldaudi के पेड़ पुराने हैं या अगले साल के हैं। guldaudi में फ्लावरिंग आती है, मगर फूल ये रहते हैं कि पुराने guldaudi में के फूल थोड़े छोटे हो जाते हैं। मगर अगर आपकी केयर ठीक होगी, आपकी कंपोस्टिंग ठीक होगी तो फूल अपने साइज में ही आते हैं। और इस तरीके से सपोर्ट लगा लीजिए, क्योंकि पुराने guldaudi के पेड़ आपके काफ़ी बढ़ते हैं, जबकि कटिंग के प्लांट जो रहते हैं वो ज़्यादा तेज़ी से नहीं बढ़ते। मगर आप खाद वगैरह के प्रोसेस देखेंगे तो कटिंग के प्लांट की और हमारे पुराने प्लांट की जो ग्रोथ है तकरीबन सेम सेम हो चुकी है दोनों की। तो आपकी केयर के ऊपर है, आप कैसे guldaudi को केयर करते हैं, किस टाइप की कंपोस्टिंग करते हैं। तो ये खाद जो बताए आप ऑप्शनल खाद बताइए मैंने, आपके पास अगर इन खादों के सिवा गोबर की खाद वगैरह साथ में चिकन मैन्यूर वगैरह उस टाइप की खाद है तो वो भी देख सकते हैं। देखिए अभी हमारे guldaudi में कलियां बनने लगी है, कलियां आने लगी है। तो ये देखिए कलियां बनने लगी है, तो ये भी पुराना ही पेड़ है और कलियां बनने लगी है। कटिंग वगैरह की प्रोसेस ठीक थी तो पेड़ की आप ऊंचाई भी देखेंगे और इसकी भूसी भी देखेंगे पेड़ को। तो हाइब्रिड के जो पेड़ रहेंगे उसमें आपकी पेड़ की जो शाखाएं हैं वो लिमिटेड होंगी और फूल भी लिमिटेड ही आएगा। तो इस तरीके से आप अपनी guldaudi की केयर कर लीजिए और ढेरों फूल के साथ में एक सुंदर से गार्डन का सुंदर फ्लावरिंग वाले गमलों का आनंद लीजिए। वीडियो थोड़ी लंबी बनी होगी, इसके सिवा भी अगर आपकी guldaudi में कुछ भी प्रॉब्लम है आप मुझसे पूछ सकते हैं। और आशा है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर इस प्रोसेस से आप guldaudi लगाते हैं तो आपको ढेरों फूल तो मिलेंगे ही, और साथ में आपका गार्डन को एक अच्छा सा लुक भी मिलेगा। तो आशा है वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, बाय बाय, टेक केयर।